जय श्री राम। न्यूज़ टाउन चैनल के सभी दर्शकों का हमारे साप्ताहिक कार्यक्रम ज्योतिष ज्ञान में स्वागत है। सबसे पहले आपको नव वर्ष, लोहड़ी और मकर संक्रांति की बहुत बहुत शुभकामना। ये नव वर्ष 2022 आपके जीवन में ढेर सारी खुशियाँ लाए और आपके मन की हर मनोकामना को पूरा करे। तो आज बात करेंगे वर्ष 2022 जो कि हमारी 12 राशियों के लिए कैसा रहेगा। आज हर किसी के मन में चिंता है, जैसे 2021 या 2020 तनावपूर्ण रहा, कारोबार के लिए खराब गया, हर किसी तरह से खराब गई ये दो वर्ष। तो आज हर किसी के मन में बड़ी उत्सुकता है कि वर्ष 2022 हमारे धन, कारोबार, बच्चों की शिक्षा, हेल्थ, पारिवारिक जीवन, शादीशुदा जीवन और प्रेम संबंधों के लिए कैसा जाएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि में सबसे पहले हेल्थ की बात करेंगे। वर्ष 2022 आपको हेल्थ के रिलेटेड मिला जुला असर देगा, क्योंकि इस वक्त आपके दूसरे भाव में राहु और अष्टम में मंगल केतु का गोचर है। वो हेल्थ के लिए पहले भी थोड़ा खराब रहा और जनवरी से अप्रैल तक थोड़ा ठीक भी जाएगा, पर 12 अप्रैल के बाद राहु आपके मेष राशि पर गोचर करेगा, जो आपको मानसिक चिंताओं का प्रसार देगा। इसीलिए अपने आप को किसी प्रकार की चिंता में ना डालें, बल्कि प्राणायाम लोम विलोम करें, जिससे आपका मानसिक तनाव थोड़ा कम होगा। और पेट की समस्या भी रहेगी, क्योंकि शनि कुंभ राशि में आएगा और मीन राशि में बृहस्पति आएँगे, वो आपके पेट और सीक्रेट पार्ट की समस्या देंगे। इसीलिए अपने खाने पीने का खास ध्यान रखें और वर्ष पर्यंत तक खट्टी तली मसालेदार चीज़ों का परहेज करें, तरल पदार्थों का ज़्यादा प्रयोग करें और अगर ज़रूरत पड़े तो आप डॉक्टर की सलाह भी ले लें। ये हो गई आपकी हेल्थ की समस्या का समाधान। अब बात करते हैं आर्थिक जीवन की, कि धन के लिए हमारा 2022 वर्ष कैसा रहेगा। तो धन के हिसाब से बताऊँ, जनवरी मास में मंगल धन राशि में प्रवेश करेंगे, जो कि राशि से नवम भाव है, जो कि आपके किस्मत का घर है, और वो आपकी किस्मत को जागृत करेगा। उससे आपको धन का आवागमन होगा। और शनि आपका मकर राशि में गोचर कर रहे हैं, जो कि 29 जनवरी को कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे, जो कि आपका लाभ का घर है। तो लाभ का घर एक्टिवेट होगा तो आपकी आय के साधन बढ़ेंगे, आपकी पैतृक संपत्ति भी बढ़ेगी। लेकिन 12 अप्रैल को जो राहु आपके लगन में गोचर करेगा, उस समय उस समय में एक बात का खास ध्यान रखें कि किसी की गारंटी ना उठाएँ, किसी के झगड़े में ना पड़ें और किसी को पैसे उधार मत दें। अगर आप ये तीनों काम करेंगे तो आपको कहीं ना कहीं आर्थिक मामले में नुकसान होगा। बाकी जो आपका वर्ष पर्यंत है वो काफ़ी अच्छा जाएगा, हर तरफ से आपकी जय जयकार होगी, आय के नए नए स्तोत्र बनेंगे और आप धन को संचय करने में भी सफल होंगे। अब बात करते हैं छात्रों की शिक्षा की। वर्ष 2022 छात्रों के लिए कैसा रहेगा, उनकी पढ़ाई कैसी रहेगी और उनका मन पढ़ाई में लगेगा या नहीं लगेगा। और सबसे पहले जनवरी से अप्रैल तक का समय आपकी पढ़ाई के लिए अच्छा रहेगा और शुभ ग्रहों का योग है, जिस वजह से आपकी पढ़ाई अच्छी रहेगी। और 13 अप्रैल को बृहस्पति का मीन राशि में जो गोचर है वो आपके छठे घर को देखेगा, जो कि आपका कंपटीशन हाउस है। अगर आप कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम देना चाहते हैं तो वो आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा और विदेशों में भी पढ़ाई का योग बन रहा है। और जो बच्चे उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए प्रयास कर रहे हैं, ये वर्ष उनके लिए बड़ा ही शुभ रहेगा। इस साल उन्हें बाहर विदेशों में या यहाँ पर रहकर भी अच्छी पढ़ाई करने का मौका मिलेगा। और सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर ये जो चार मास रहेंगे, ये भी आपकी पढ़ाई लिखाई के लिए बड़े अच्छे रहेंगे। बस मन में थोड़ी चंचलता आ सकती है, क्योंकि राहु लगन में रहेगा, मीन राशि के लगन में राहु रहेगा, उस कारण मन में थोड़ी चंचलता रहेगी, मन इधर उधर भटकने का आसार है। इसलिए अपने मन को एकाग्रचित पढ़ाई करें तो आपको पढ़ाई के रिलेटेड अच्छे फल मिलेंगे। अब बात करते हैं आपकी लव life की, प्रेम संबंधों की। तो वर्ष 2022 स्टार्टिंग में जनवरी से अप्रैल तक कोई ज्यादा अच्छा नहीं होगा, मिला जुला असर रहेगा। पर मई से जून तक आपकी लव life बड़ी अच्छी जाएगी। उसके बाद सितंबर से अक्टूबर तक कुछ आपस में वाद विवाद हो सकते हैं, मन मुटाव रह सकता है। इसलिए अपने पार्टनर से थोड़ा प्यार से बातचीत करें, उसके मन की भावना को समझने की कोशिश करें। और उसके बाद अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में जो समय है वो आपकी लव life के लिए बड़ा अच्छा है। अगर आप नया पार्टनर ढूंढ रहे हैं तो वो भी आपकी तलाश खत्म होगी, या फिर अपने पुराने पार्टनर से आप शादी के संयोग में बंधना चाहते हैं तो शादी का संयोग भी बन रहा है। अब बात करते हैं आपके वैवाहिक जीवन की। तो मेष राशि के जातकों के लिए वर्ष 2022 जनवरी से अप्रैल तक आपकी शादीशुदा ज़िंदगी के लिए बड़ा अच्छा जाएगा, क्योंकि बृहस्पति देव पंचम और सप्तम भाव को देख रहे हैं, जो कि आपके वैवाहिक जीवन में खुशियाँ लाएगा। पर राहु 12 अप्रैल को आपके लगन में गोचर करेगा और केतु सप्तम भाव में आ जाएँगे। इसीलिए आपके और आपके जो पार्टनर हैं, उनके और आपके बीच में थोड़ा मन मुटाव रहेगा। छोटी छोटी बातों को लेकर कोई वाद विवाद उत्पन्न हो सकता है, इसीलिए कोई भी बात करें थोड़ा ध्यान से करें, एक दूसरे के मान सम्मान का खास ध्यान रखें। सितंबर के बाद ये आपकी समस्या धीरे धीरे हल हो जाएगी और आपका जीवन धीरे धीरे खुशियों से दोबारा भर जाएगा। इसीलिए आप अपने और अपने शादीशुदा ज़िंदगी के बारे में थोड़ा ध्यान रखें। राहु जब लगन में चलता है और केतु जब सप्तम भाव में रहता है तो कई बार तलाक तक का योग बना देता है। इसीलिए कृपया अपने और अपने जीवन साथी के साथ प्रेम से रहें ताकि कोई ऐसी स्थिति आपकी ज़िंदगी में ना आए। बाकी 2022 वर्ष आपके वैवाहिक जीवन के लिए सुखमय रहेगा। अब बात करते हैं पारिवारिक जीवन की। अब बात करते हैं पारिवारिक जीवन की। तो वर्ष 2022 आपके परिवार के लिए कैसा रहेगा? तो सबसे पहले जनवरी से अप्रैल तक का जो समय है वो आपके लिए थोड़ा मिला जुला असर देगा और आपके परिवार में कोई छोटी मोटी खुशियों का आवागमन भी रहेगा। पर मई से जून तक आपके पिता के साथ कोई संबंध बिगड़ने के आसार हैं, या तो संबंध बिगड़ेंगे या फिर आपके पिताजी की सेहत को कोई नुकसान होने का आसार है। इसीलिए अगर पिता की सेहत के रिलेटेड थोड़ा ध्यान रखें, उनको किसी डॉक्टर को दिखाएँ और अपने भाई बहनों को प्यार करें, उनका सहयोग करें। वर्ष के अंत में कोई घर में कोई शुभ मंगल कार्य होने के आसार हैं, इसीलिए सबसे बड़े प्यार से बात करें, क्योंकि आपकी वाणी थोड़ी खराब होगी। अगर आपकी वाणी थोड़ी खराब होगी तो आपके परिवार में थोड़े मन मुटाव, वाद विवाद या थोड़ा बहुत कला क्लेश रह सकता है। इसीलिए सबके साथ बड़े प्यार, आदर, सम्मान से बात करें, बड़ों का आदर करें और छोटों को प्यार दें। अब बात करते हैं मेष राशि के जातकों के लिए कुछ ज्योतिषीय उपाय। अगर किसी को छोटी मोटी किसी प्रकार की कोई समस्या है तो सबसे पहले वो मंगलवार के दिन हनुमान चालीसा का पाठ करें, संकट मोचन बजरंग बाण का पाठ करें, हो सके तो मंगल शनिवार शाम को सुंदरकांड का पाठ भी करें, बंदरों को गुड़ चना खिलाएं और अपने जो बड़े भाई हैं उनका आशीर्वाद लेते रहें। अगर किसी को किसी प्रकार की और कोई समस्या हो तो नीचे स्क्रीन पर दिए गए नंबरों के द्वारा वो हमसे संपर्क कर सकते हैं। जय श्री राम, राधे राधे।